haryana के नूह में हुई सांप्रदायिक हिंसा को लेकर के Congress नेता Randeep Surjewala ने मनमोहर मनोहर लाल सरकार को घेरते हुए आरोप लगाया है कि मुख्यमंत्री जानते थे कि हिंसा होने वाली है। सवाल किया और कहा कि इंटेलिजेंस इनपुट खट्टर सरकार के पास था, खट्टर सरकार ने कार्रवाई क्यों नहीं की? सरकार साजिश के तहत हाथ पर हाथ धरकर बैठी रही। सुरजेवाला ने आगे कहा कि मोनू मानेसर हत्या का आरोपी है और उसी ने भड़काऊ पोस्ट किया, सरकार ने उसे गिरफ्तार क्यों नहीं किया अभी तक, और अनिल विज उसे क्लीन चिट देते फिर रहे हैं। वहीं पर दूसरी तरफ Congress सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने भी सर, राज्य सरकार को हिंसा का जिम्मेदार ठहराया है।
सांप्रदायिक दंगों के लिए सीधे सीधे खट्टर सरकार जुम्मेवार है। इन एलआईयू यानी इंटेलिजेंस यूनिट की स्पष्ट रिपोर्ट थी कि झगड़ा होने वाला है, दंगा होने वाला है, तो खट्टर सरकार इस रिपोर्ट पर क्या सोई पड़ी थी? दूसरा, नूह के एसपी को छुट्टी पर भेज दिया गया, तो आपने उसके रिप्लेसमेंट नया अफसर क्यों नहीं लगाया? पड़ोस के एसपी को चार्ज क्यों दिया? क्योंकि आप दंगा करवाना चाहते थे, इसलिए खट्टर साहब की सरकार। तीसरा, वहां 50 कांस्टेबल आपने भेज दिए स्थिति पर नियंत्रण के लिए। आपको पता हजारों लोग इकट्ठे होंगे, उनके पास हथियार होंगे, दंगे होंगे, पुलिस भाग जाएगी। रैपिड एक्शन फोर्स वहां पर है, आपने उसे क्यों नहीं बुलाया? चौथा, मोनू मानेसर हत्यारा है, कुख्यात बदमाश है, फरार है, दो दो प्रांतों की पुलिस उसे तलाश कर रही है। जब मोनू मानेसर ने प्रोवोकेटिव सोशल मीडिया पोस्ट की, कहा वो जाएगा, उसके समर्थक वहां जाएं और खूब वो जो मर्जी आएगा करेंगे, तो सरकार ने उसे गिरफ्तार क्यों नहीं किया? और पांचवां, अब तो वहां के सांसद और जो भाजपा के केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह हैं, उन्होंने स्वीकार लिया कि यात्रा के अंदर भाले, पिस्तौल, राइफल, लाठियां, डंडे और तलवारें इत्यादि थी, और उन्होंने ये भी कहा कि खट्टर सरकार ने उन्हें क्यों ले जाने दिया।